हेलो गुड इवनिंग सभी को और अभी सामके बज रहे हैं पांच तो अभी हम लोग खाना बन रहा था साथ में हमने सुझे कि कुछ और बना लेते हैं तो यहां गुलाब जामून का पैकेट लाए थे तो वही हम बना रहे हैं तो इसकी रेश्पित मैंने पहले औरेडी सेयर की हुई है तो आज तो नहीं करूँगी और हम ना दाल भी भिंगाए थे तो इधर रखी हुई भी है साफ करके तो दाल के बनाने वाले हैं तही बड़े तो यहां पे मैं रजगुले फ्राई कर रही हुई गुलाब जामून इधर पे रजगुले बोलते हैं हमारे यहां गुलाब जामून बोलते हैं जो सपेद वाले होते हैं छेना के उसे रजगुले बोला जाता है और साथ मैं आज भिंडी की सबजी बनने वाली है तो मम्मी बनाने वाली ये वो और बस में यहां रजगुले और दई बड़े बनाऊंगी और अभी बेट हो रहा है सब लोगों का कि कब खाएंगे कब बनेंगे करके दो को ये बच्ची ऐसी लग जाते है जो दीने क्या खाएगी बेटा अभी देखो ये पन गई अभी इसका पाने की बन गया है तो इसमें में मिला रही हूँ और जादू और काविया इसे ही ले लेके भग रहे है उनको ऐसी पसंद आदू पर तो ऐसी पसंदे उपोल दिया पहले से कि ममें मेरा स्वाली नहीं खाऊंगा तू वेसी लेके सबस्ते बगाएं की जब सब खाते हूं और जो भी चातने लगते हैं की अम्ड़ दिया नहीं रहें की अक्रण मढ़ल मॉऔ तो देख अब यंडी की सबजी ममी ने बनाई है तो आटा गुट्टरी रोटी बनाने के लिए और पांच बच गया है देखू बनाने बैटो तो एक देड़ घंटा बिल्कुल लग जालता है नहीं मैं चाल लिए तो भी देखने उधर पर क्या हाल चलता है और ना मैं दाल मिंगा के रखी होड़त की तही बड़ा बनाने के लिए तो दाल तो साफ हो गई है पर अभी पीसना है उसको दाल को पीस के नहीं हुई है देखते हैं दादू लोग क्या करते हैं अब पता यह नई वाली टी-सर्ट है दादे की कल हम लोग गए थे ना मार्केट तो यह वाली दादू के लिए टी-सर्ट लेके आएं और दो और लाएं हैं का रखी लै दिखाएगा दादू की नाई टी-सर्ट दिखाएगा एग करीन कलर की और गुब्ला कलर की और ना कलर के लिए बैलो अच्छ बता दो कि मेरे ममी कपड़ा नहीं प्यारे बच्चह न्य देखो यह गुस्टा हो गई देखो जोके ना हमको मिला नहीं एक तु अतली माऱ्ेट फुला और अब कपड़े भी कुछ नहीं तो उसके लिए कावे के लिए मिला ही नहीं और दादू के लिए बस टीसर्ट मिली बस ऐसे नहीं करती बेटा अच्छे सब्सक्राइब तो यह न गर्मी की हिसाब से अच्छी है हाप हाप बहुत अच्छी है अच्छा दिख रहा है दादू ब्यूटिफुल हैंडसम द दिखना अबर और हूं इधर सो रहा है इसके पापार सब्सक्राइब को और यह जहाए यह जो कि देखो टीवी चल रही है साएं बीफिएर अभी तये अट रहा है क्या चुम तो दूसरा में कहें कैंना बमां कि अगिर्क अग्पायों से ना गई आहि जोप पाया बें पर स तो फिर दो दिन और लगेंगे परना अब दूप निकल जाना चीव नहीं तो गेहूं फुरा खराब हो जाएगा अगर पानी आएगा तो और गेट को खुला रखो ना यह जाली को तो यह आके गेहूं खाते जाती है और जाते जाती है और हम लोग सुछते हैं कि ऐसे ही आ र बदल वाली दूप हो गई थी और उमस बहुत ज़्यादा है गर्मी बहुत ज़्यादा है यह ली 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 और वो उपर क्या बना हुआ है यह ब्लैक बोल्ड है और यह पेंसिल यह फ्लावर और यह डंडी तो कोई कांग है और यहां पर मैं पीचरे उड़त की दाल दही मिक्सर में पीचती हूं बड़े बड़े बनाना रहा तो क्योंकि अच्छे से फिटा जाती है विरहाथ से फिटने की जरत नहीं होती एकदम चिकनी पीच लो ना तो बहुत अच्छे बनते हैं धई बड़े तो यहां हमने सुबह भिंगा दिये थी तो साम तक आराम से भिं भिंग गए हैं और यदि जल्दी बाची रहती दाल भिंगाने में तो हलका गुनगुना पानी में भिंगा दो तो एक दो घंटे में आराम से भिंग जाती है तो बस यह भी भिंग के हो गई है तैयार मतलब पीस के तो मैंने सुचा कि पूरा गार एकदम ऐसी सा हो रहा था जबत रहता है तो उसी दिन में हमेशा बनाती हूं और आज अच्छे दिखें तब देखते है कब बनते हैं और यह देखो यहां डान्स हो रहा है और पावडर नास हो रहा है और इसके हाथ में अगर पावडर लग गया तो यह बचने वाला नहीं हुआ है नहीं हुआ है इतना सारा तह है ठूस ले किसना खाएगी खाले और इधन ममी ने समझी बनाई है भी मैं प्लीज दे दो ममा को ममी कहीं आपको बहुत परसान करती है ना अभी क्या निकाल रही है और यह दढ़ा के लिए दही है तो इसमें थोड़ी सी चीनी मिलाए है मीठा ही अच्छा लगता है और यहीं मीठा नहीं करना है ना तो फिर उसमें इंबली की चटनी बनानी पड़ती है खजूर की तो उससे अच्छा है तरीका यह कि आप दही मीठ कर लो खटा मीठा दही हो जाता है तो बहुत टेश्टी लगता है तो बस इसको पीस के तयार कर लेंगे दही को और रख देंगे दही का काम फिनिश हो जाएगा और बस यहां दाल में में थोड़ी सी हींग मिला रही हूं और थोड़ा सा नमक है और इसमें थोड़ा समय जी दिखता है खल्दी नहीं मिलाई यह मैंने इसमें और अच्छे से मिक्स करके और इसके बड़े तल लेंगे और कुछ लोग इसमें न धनिया पॉडर हैरी मिलच भी मिला देते हैं तो मैंने कुछ भी नहीं मिलाया है क्यूंकि मेरा मन ही नहीं कर रहा था अच लाने का काटवी थोड़ी दाल गीली होती है इसकी, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि उड़त दाल मिकसर में पीसती नहीं है, तो थोड़ा सा पानी डालना ही पड़ता है हलका सा, पर बनते बहुत अच्छे, उपर सिक्दम कृषपी रहते और अंदर सिक्दम जालीदार बन जाते है और यह ऐसे बनाई हूँ मैंने बड़े-बड़े पकोड़े टाइप के तो खाने वाले तो सिर्फ मैं और मम्मी हैं दही बड़े बाकि तो कोई नहीं खाने वाला है तो उनके लिए देखते हैं पर दही बड़े ऐसे खराब नहीं होते तो एक दो दिन तक खा सकते हैं ऐसा न यादू के पापा खाती ही नहीं है तो फिर क्या मतलब बनाने से और यह देखो ऐसे पानी थोड़ा सा गरम है गुन-गुना सा और उसमें दबा के सारे बड़े डाल दिये हैं मैंने और अकेले के लिए बनाने में थोड़ा अजीब भी लगता है ना इसलिए नहीं बनाती है नहीं तो खाने में तो अच्छे लगते हैं किसको नहीं अच्छे लगते हैं सबको अच्छे लगते हैं और बहुत ज़्यादा गरमी हो रही ही किचन में क्योंकि अभी मौसम ऐसा चल कई लोग दहीम नहीं खाएंगे बिखेंगे चोटे ना जब बड़े हो जाएंगे तो सब खाने लगेंगे रहाएं से जारे के सारे तल लेंगे पिर और यह देखो इसका हलका हलका पानी निचोड़ के अब मैं इसको साल की दाल दे रही हूं ऐसे ही बनाते हैं दही बड़े मैं भी यहीं आके सीखियों पहले तो नहीं बनाती थी तो यहीं आई हूँ तो सीखियों दही बड़े बनाना और बहुत अच्छे बन जाते हैं और इसमें न कोई याने टेंशन भी नहीं रहता भूना जीरा का पॉर्डर मिलाई हूँ थोड़ा सा उपर से और उसके बाद फिर हम इसमें रेट चिली पॉर्डर का समीरी लाल मिर्च मिलादी हूँ कलर के लिए फ्लेवर तो काली मिर्च से आता है इसमें तो ये देखो कितना सुन्दर दीकरा है एक दम लाजवाब और थोड़ा सा चाट मसाला है ये देखे चाट मसाला एवरेस्ट का है और इसके साथ हम इसमें काली मिर्च का पॉर्डर मिलाएंगे थोड़ा सा पस अब ये तैयार है अब इसमें मैं उपर से तड़का दे दूंगी थोड़ा सा राई जीरा और करीपता का तो ये बिल्कुल तैयार हो जाएंगे दही बड़ा खाने के लिए टेश्टी से और एक घंटे के बाद खालो इसको तो इसका जो दही है दही बड़े के अंदर मतलब बड़े के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाता है और बहुत टेश्टी सा लगता है और हलका सा उपर्शी मैंने नमक मिला दिया है तो आज हमारे हां कुलाब जबन बन गई दही बड़े बन गए और थोड़ा सा का न मैंने ये भी बना दी क्योंकि मेरे बच्चे दही बड़े तो खाएंगे नहीं और सायद दादू के पापा भी न खाएं तो यह हम लोग के लिए हो जाएगा और पौन लोगों के लिए तो देखो किते यमी लग रहे हैं जो लग रहा है भी खालो पर खाते हैं और देखो मेरा मुझा पूरा पसीना पसीना हो गया है वही तो गर्मी बहुत जादा है आप खाती हित मेरा मन नहीं करता है कर पाऊए नहीं म करता है और चलो य़ी लोग आप पर यह दो दो क्या करता है कि में बनागों के खाती है तो मेरा मोर भी मन जी करता है तो चलो फिर अब में खाना देते हैं इसके पापा को क्यों कि उनकी नाइट ट्यूटी तो खाना खाके अब ड्यूटी भी जाना है उन लोगों को उनको तो भी इंडी की सब्ची बनी है चाबल बना है बैल है और यह बड़ा बड़ा है गुलाब जमून है आज के डीडर तो अभी हमारा खाना माला तो नहीं हुआ है अभी खाएंगे पर मैंने सूची कि यह ब्लॉग का मैं एंड कर देती हूं पर मम्मी जाने वाली है करके ना मैंने आज गुलाब जमून भी बनाई दही बड़ा भी बनाई फिर आमको पता चला कि कल ही मम्मी जाएगी तो ना मेरे को इतना वेकार लगाई तो बेकार लगा कि मेरे जहां क्रियास्वागए जब मम्मी आती ना तो बड़ा अच्छा लगए अभी अभी मैंने मम्मी को बलिए वेको और गाड जाने वाली है तो अब उससे जाएगी मम्मी अचानक से हुआ तो इक्दम विकार लगने रगा औ अभी हम लोग भी नहीं जा सकते तो मैं भी चले जाती है मम्मी गया मलती बताए में को रोती है तो कित्ती अची कित्ती है पुरी आखे मेरी सूच जाती है तो मैं रोती हुँ ना मेरी पूरी आखे से सूच जाती है पुरी लाल लाल हो जाती है तो अभी दादू को बताए तो वो जा भी नहीं सकता, क्योंकि अभी स्कूल भी अगर आचांस खुलेंगे online classes, तो फिर दीकत हो जाती है, इसलिए तो जाना तो पड़ेगा जी, है न ममी, ममी के मिरकी गईया भी हो गई ना, जन गई, तो एक चोटा सा उसका बेबी भी हो गया है, तो इस वज़ा से भी म अमी की मौसी इस पार हो गई तो फिर उनकी तेरवी है और एक फो मौसी है तो जाना चरूँटी है, और अभी पसमे रता, तो जब एकस्पार हो तब भी जाती है तो भी जाती है तो फिराल छले गए पुछ लाँ खर के, तो ममी को भी हड़बड हरी मच गई है जाने की …अ सब के फिर नेक्स्ट ऐसे वीडियो के साथ जो तक कि पाइब डुनाइट गुटनाइट गुटनाइट बाइफ